नमबुद्धाय, जेविम, जेवर्द कल से IPL शुरू हुई ही दुनिया की लाखों को रोडो लोग क्रिकेट खेलना पसंद करते ही और देखना भी मैं भी उनमें से एक हूँ मैं क्या बाबा साहब भी क्रिकेट खेलना बहुत पसंद करते थी बज़पन से ही उन्हें माईदानी खेलों का बहुत शौक था उन्हें खेल के आलावा कौन-कौन सी चीजे ज्यादा पसंद थी आज की वीडियो में हम यही जानने वाले हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी किस चैनल को सफक्राइब नहीं क्या है अपनी यू आवर्स्था में वे कई खेल खेला करते थी इस संधर्ब में धनाजाई किर लिख थे हैं उन्होंने बचपन में क्रिकेट खेला था जब वे उनकी पत्नी माता रमाई की तबियर में सुतार के लिए दारवाड गए थे तो उन्होंने वहाँ के वन्ची समुदाई की खेला के लिए चलाए गए खेलाई गए चात्रवास की बच्चों के साथ क्रिकेट खेला था 1920 के आस्वास वह गंजिफा खेल खेलते थे बिरिजबी खेलने का अनंद लेते थे उस समय वे समुद्र में नाहने का अनंद लिया करती थे नानक चंदर रत्तु लिखते हैं कि बाबा साहब कभी-कभी क्रिकेट और हुड़वाल खेलने के साथ साथ टीम का नेतरूट भी करते थे बचपन से ही उन्हें क्रिकेट खेलने का बहुत शौक था बचपन में मुंबई में च्वाल में अपनी क्रिकेट टीम के कपतान थे और बॉलिंग के साथ साथ बल्ले बाजी एक्सेलेंट करते थे बाबा साहब को अच्छे कपड़ों पर प्यार था बाबा साहब को रोबबदारी कपड़े बहुत पसंद थे अलग-अलग मोकों पर खेची गई अपनी तस्वीरों में अलग-अलग फैंसी कपड़ों में नजर आते हैं बाबा साहब को अलग-अलग आउसरों के लिए अलग-अलग कपड़ों का इस्तिमाल करना बहुत पसंद था उन्होंने अपनी अनुयायों को अच्छे कपड़े पहनने के लिए भी काहा था 15 फरवरी 1941 को मुंबई में एक भाषन में बाबा साहब ने कहा आपको कपड़े इस्तिमाल करने की बुरी आदत है आप काम पर जाते समय टहलने के लिए या शादी में जाते समय एक जैसे कपड़े पहनते ही यह बहुत बुरा है काम पर जाने और टहलने या शादी के लिए अच्छे कपड़े पहने दो बार खाना ना हुटो भी चलेगा लेकिन अच्छे कपड़े पहनना क्योंकि आज दुनिया में कपड़ों का सम्मान है 14 जनवरी 1948 को मुंबई में अपनी भाषन में बाबा साप ने कहा एक नूर आदमी और तस नूर कपड़े बहर जाती समय आपका पहनावा साप होना चाहिए जब आप अपनी कपड़ों को देखते हैं तो सबसे पहली बाद जो दिमाग में आती है वह है आपका सम्मान गड़ियों पर प्यार डॉक्टर बाबा सवामबिड करजी को रोवपदारी गड़िया बहुत पसंद थी उन्हें विभिन्न आकरों वाली कढ़ाई वाली गड़िया बहुत पसंद थी उनकी कलाई की गड़ियों में भी सोने का पट्टा था बाबा सहाब को फैंसी पेंस का बहुत शौक था डॉक्टर बाब सामबिड करजी को आतदर कलम का बहुत शौक था उन्हें साधरन पेंड पसंद नहीं थी उन्हें बड़े आकर के फाउंटन पेंड पसंद थी वे फलपी पेंड का इस्तेमाल करते थे जो उनके कोट के जेब पर अच्छे लगते थी उनके पास कुछ सोने के पेंड भी थे वे विशेश आवसरों के लिए उनका इस्तेमाल करते थे बाबा साहब को अपने विशेल लेखन कारे के लिए लागातार अलग-अलग कलमों के आवशकता थी इसलिए जब भी वे कलम खरिते थे तो वे एक बार में पांच या च्छे कलम खरिते थे बाबा साहब के इस रूची के बारे में उनके साहयक नानक चंदर रत्व लिखते हैं उस्तक के साथ साथ बाबा साहब को विबिन प्रकार और आकार के फांटन पेन का शोक था उन्हें साधारन कलम पसंद नहीं थी उनकी पसंदिदा कलम पारकर, सेफर और वाटर में थी किताब पढ़ने का शोक डॉक्टर बाबा साब अम्बिडकर जी को पढ़ने का बहुत शोक था उनके पिता सुबेदार राम जी अम्बिडकर जी ने बाबा साहब को बचपन से ही पढ़ना शिखाया था वे उनके लिए पढ़ाई के आलावा अन्य विषयों की किताब लाया करती थी अगर उनके पास की पैसी खत्म हो जाते तो सुबेदार जी अपनी बेटी के घर जाते और उनकी बेटी के जेवर मांगती उस जो एलरी को सोनार के पास गिर्वी रखते थी और उन पैसों से किताबे खरिद कर लाती थी उनके प्रायसों के कारण बाबा सहाब को बजपन से ही अतिरिक तो पढ़ने का शौक हो गया था किताबे खरिदने के लिए जो लरिक गिरिवी रखने वाला वाप कितना महान होगा मित्रों आशा करता हो आपको यह वीडियो पसंद आया हो वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को जरू सबक्राइब करे नहीं वाले चैनल को जरू सबक्राइब करे लाइक करे, सेर करे, फेस्बुक पेज को जरू फालू करे चलो मिलते आगले वीडियो में नमो बताए